हीरो होंडा नब्बे के समय से लेकर आज तक यह नाम हर किसी के जुआ पर छाया रहता है, क्योंकि हीरो और होंडा के कोलैबोरेशन से बनी यह कंपनी दुनिया में सबसे अच्छी टू व्हीलर व्हीकल बनाती थी। लेकिन कंपनी के प्रॉफिटेबल होने के बाद भी यह अलग क्यों हुई और कैसे होंडा ने भारत की कंपनी हीरो को धोखा दिया, तो ये सारी जानकारी आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक्चुअली हीरो एक साइकिल बनाने वाली कंपनी थी जिसकी नींव ब्रजमोहन लाल मुंजलाल ने 1956 में रखी और 1975 तक हीरो भारत की सबसे बड़ी साइकिल बनाने वाली कंपनी बन गई। इसके बाद उन्होंने अपनी साइकिल को बड़े लेवल पर विदेशों में बेचना शुरू कर दिया और इस तरह वर्ष 1986 तक यह कंपनी सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि दुनिया में सबसे बड़ी साइकिल बनाने वाली कंपनी में बेशुमार की जाने लगी। लेकिन उसी दौरान उन्होंने देखा विदेशी मार्केट में मोटरसाइकिल का बिजनेस भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, लेकिन इंडिया में तो लोगों के पास सिर्फ स्कूटर और बाइक का ही ऑप्शन था। इसलिए इस गैप को फिल करने के लिए इंडियन मार्केट में मोटरसाइकिल उतारना चाहते थे। लेकिन उस समय के हीरो के साथ एक परेशानी ये थी कि उनके पास इंजन बनाने की टेक्नोलॉजी नहीं थी, जिसके कारण उनके लिए मोटरसाइकिल बनाना मुमकिन नहीं था। हीरो ने अपने इस प्लान को सच में बदलने के लिए किसी विदेशी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन करने के बारे में सोचा। अब उस समय भारत में लिबरलाइजेशन भले ही नहीं आया था, लेकिन उस समय गवर्नमेंट इंडियन कंपनीज को ये मौका देती थी, अगर वो चाहे किसी भी विदेशी कंपनी के साथ टाई अप करके इंडिया में अपना बिजनेस एक्सपेंड कर सकते हैं। इसलिए ब्रजमोहन लाल ने हीरो के थ्रू दुनिया की सबसे पहली बड़ी बड़ी मोटरसाइकिल बनाने वाली जापानीज कंपनी होंडा के पास में अपना प्रपोजल भेजा। और उस समय कोई भी विदेशी कंपनी भारत में डायरेक्ट अपना बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकती थी। ऐसे में इस प्रपोजल के जरिए होंडा को इंडियन मार्केट में प्रवेश करने का एक अच्छा मौका मिल गया था, जिसे होंडा खुद भी गंवाना नहीं चाहती थी। अब दोनों कंपनीज ने 1984 में एक दूसरे के साथ हाथ मिला लिया। हीरो और होंडा के बीच एग्रीमेंट हुआ कि हीरो बाइक के लिए बॉडी बनाएगा तथा होंडा इंजन सप्लाई करेगा। इसके अलावा उन्होंने एक एनओसी भी साइन की थी, जिसके अनुसार दोनों कंपनीज फ्यूचर में कभी भी एक दूसरे के सामने अपना प्रोडक्ट लॉन्च नहीं करेगी। और दोनों ही कंपनीज इन कंडीशन से सेटिस्फाइड थी, जिसके बाद ये डील फाइनल हो गई और यही से हीरो होंडा की शुरुआत हुई। अब कागजी कार्रवाई करने के बाद पहला प्लांट हरियाणा में बनाया गया, जहां से हीरो होंडा ने मिलकर तुरंत ही बाइक की मैन्युफैक्चरिंग करनी स्टार्ट कर दी। 1985 में इन्होंने अपनी पहली bike C D hundred launch की, और यह बाइक बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई क्योंकि बाइक इंडिया में एक नया कंसेप्ट था जो लोगों को बहुत पसंद आया। और दूसरा, इस बाइक में माइलेज बहुत ही शानदार था। इसके अलावा इन्होंने इस बाइक को उस प्राइस सेगमेंट पर लॉन्च किया जो हर मिडिल क्लास के लिए प्रॉफिटेबल हुआ करता था। साथ ही उन्होंने अपना मार्केटिंग कैंपेन भी प्रभावित तरीके से तैयार किया था, जहां इनकी टैगलाइन थी fill it, shoot it, forget it, petrol भरो और भूल जाओ। इस टैगलाइन का भी लोगों पर काफ़ी असर हुआ और जनता उस बाइक की दीवानी हो गई क्योंकि उन्हें स्कूटर वाला माइलेज इस बाइक में मिल रहा था। सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक जापानी करेंसी में उछाल आ गई, जिसकी वजह से जितने भी स्पेयर्स पार्ट्स जापान से आते थे वो काफ़ी महंगे होने लगे और हीरो होंडा को अपनी बाइक अफोर्डेबल बनाने में काफ़ी दिक्कतें आने लगी। और एक दूसरी प्रॉब्लम ये भी थी कि हीरो होंडा के कई सारे कॉम्पिटिटर इंडियन मार्केट में आ चुके थे, जैसे सुजुकी, यामाहा, बजाज, टीवीएस। लेकिन ये सारे ब्रांड्स शहरी इलाकों में रहने वाले वेल्थी कस्टमर्स पर ही फोकस करते थे। लेकिन वही हीरो होंडा को देखा जाए तो उनका main focus high middle class तथा लोअर मिडिल क्लास कस्टमर पर था, जो एक अफोर्डेबल सॉल्यूशन चाहते थे। और यही वजह थी कि हीरो होंडा की बाइक सिर्फ शहरों में नहीं बल्कि पूरे भारत में सबसे ज़्यादा बिकती थी। और ये सब देखते हुए कंपनी अपनी बाइक का प्राइस नहीं बढ़ाना चाहती थी। यहाँ तक कि इसी कारण कंपनी को लंबे समय तक लॉस का भी सामना करना पड़ा था। लेकिन 1990 में जब डॉलर का एक्सचेंज प्राइस रेगुलेट हुआ तो फिर हालत थोड़ी सुधरनी शुरू हुई और देखते देखते ही कुछ ही समय में हीरो होंडा एक बार फिर से अपनी बाइक पर प्रॉफिट कमाने लगी। अगले कुछ ही सालों में कंपनी का प्रॉफिट 10 मिलियन डॉलर को भी क्रॉस कर गया था, जो कि उस ज़माने में एक बहुत बड़ा नंबर था। हीरो होंडा में आपसी मतभेद। अब यहाँ तक तो चीज़ें ऊपर ऊपर से काफ़ी अच्छी नज़र आ रही थी, लेकिन अंदर से सिचुएशन बहुत पहले से ही ख़राब होनी शुरू हो गई थी। दरअसल कंपनी के मैनेजमेंट में शुरू से ही कई तरह के प्रॉब्लम चल रही थी, जैसे कि होंडा तो अपनी बाइक्स अमेरिका, रूस जैसे डेवलप कंट्री में सेल कर रही थी, लेकिन हीरो होंडा को होंडा की तरह से फॉरेन में अपनी बाइक सेल करने की परमिशन नहीं दी। यानी एक तरफ तो हीरो साइकिल मैन्युफैक्चर के तौर पर उस समय दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी थी, यहाँ तक कि Guinness book of world record में भी इनका नाम दर्ज था। वहीं दूसरी तरफ होंडा की वजह से वो अपनी बाइक फॉरेन मार्केट में सेल नहीं कर पा रही थी। असल में इंडिया के बाहर हीरो होंडा को सिर्फ नेपाल, भूटान और बांग्लादेश जैसे आसपास की कंट्रीज तक ही अपनी बाइक को एक्सपोर्ट करने की अनुमति थी, जिसकी वजह से हीरो कंपनी इंटरनेशनल मार्केट में जो पोजीशन चाहती थी वो उसे नहीं मिल पा रही थी। अब एक तरफ तो होंडा काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा था, लेकिन वहीं दूसरी तरफ हीरो एक लिमिटेड स्पेस में सीमित होकर रह गया, जिसकी वजह से इन दोनों कंपनीज के आपसी रिश्ते भी खराब होने लगे। इसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट के अनुसार हीरो बाइक की बॉडी बनाती थी और होंडा इंजन। अब अगर हीरो को अपना बिजनेस एक्सपेंड करने के लिए अलग भी होना पड़ता तो वो ऐसे नहीं करते, क्योंकि वो इंजन के लिए अभी तक पूरी तरह होंडा पर डिपेंड थे। लेकिन उन्हें अच्छी तरह से ये भी समझ आ चुका था कि अगर इसे होंडा से अलग होना है तो फिर इंजन मैन्युफैक्चर करनी ही पड़ेगी। हीरो ने हीरो होंडा के हिस्से का जितना भी प्रॉफिट मिलता था वो उसके एक बड़े हिस्से को इंजन बनाने में खर्च करने लगे, जिसकी वजह से हीरो और होंडा के बीच में दरार और भी बड़ी हो गई। अब जैसे कि इन्होंने कोलैबोरेशन के समय एनओसी साइन किया था कि ये एक दूसरे के मुकाबले में कभी भी बाइक्स नहीं लॉन्च करेंगे, लेकिन होंडा ने इसके खिलाफ जाकर साल 1919 में इंडिया के अंदर अपनी एक separate company Honda motorcycle and scooter India private limited bike launch करना शुरू कर दिया, जिसमें हीरो होंडा की बाइक्स मौजूद थी। इस तरह अगर देखा जाए तो इंडियन मार्केट के अंदर होंडा ने अपनी बाइक्स को हीरो होंडा के सामने लाकर खड़ा कर दिया, जिसकी वजह से हीरो होंडा के कस्टमर्स डिवाइड होने लगे। और इसके कुछ सालों बाद होंडा ने एक्टिवा को लॉन्च करके स्कूटर सेगमेंट में भी प्रवेश कर दिया। अब अगर देखा जाए तो इस पूरे मामले में होंडा की पांचों उंगलियां घी में थी, क्योंकि होंडा को हीरो होंडा से तो प्रॉफिट हो ही रहा था और अपनी सेपरेट कंपनी से भी अच्छा प्रॉफिट जनरेट हो रहा था। इन्हीं सभी प्रॉब्लम से परेशान होकर हीरो ने होंडा से अलग होने का फैसला कर लिया और फिर 2010 में जाकर दोनों ही कंपनी अलग-अलग हो गई और हीरो होंडा की कंपनी में दोनों ही कंपनीज के 26-26% शेयर थे, जिसमें से होंडा ने अपने 26% शेयर हीरो को ही बेचने का फैसला किया। और हीरो कंपनी के प्रोमोटर ब्रजमोहन लाल ने 1.2 अरब डॉलर में ये शेयर खरीदकर अपनी नई कंपनी हीरो मोटर कॉर्प के नाम से शुरू की। और जब हीरो ने अपनी अलग कंपनी शुरू की थी तो लोगों ने कहा था कि हीरो सर्वाइव नहीं कर पाएगी होंडा के बिना, लेकिन आज के समय में हीरो दुनिया की सबसे बड़ी मोटरसाइकिल बनाने वाली कंपनी में शुमार किया जाता है। तो दोस्तों ऐसे हुआ था हीरो और होंडा के विभाजन। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो काफ़ी अच्छा लगा हो। अगर अच्छे लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना भी ना भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।